Welcome friends, Kanchankirsoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे होंगे हमने आज बनाया है bharwa baigan. चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने बैगन ले लिया है, इसको अच्छे से धुल लिया है और अच्छे से धुलकर पानी निकलने के लिए रख दिया है। एकदम छोटे-छोटे बैगन हैं, इन्हें पकने में बहुत आसानी होती है। इसके लिए हम मसाला लेंगे, भुनी हुई धनिया, methi और जीरा, उसके साथ कुछ लहसुन की कलियां हैं और कुछ मिर्च है और इसमें नमक डाल लिया है। इसे मैं सिलबट्टे पर पीस रही हूँ। पाउडर देखिए मैंने बना लिया है। अब जो बैगन धुल के रखा था उसमें कट लगा लूँगी और चेक कर लूँगी कि ये बिल्कुल सही है ना, इसमें कीड़े वगैरह तो नहीं है। उसके बाद ये जो मिक्सचर है इसमें मैंने Sarson ka tel और खटाई भी मिक्स की है और इस मिक्सचर को हम इसमें अच्छे से फिल करेंगे। बहुत सारे लोग नारियल और मूंगफली ये सारी चीज़ें भून करके और सारे मसाले ऐड करके उसका भी मिक्सचर तैयार करते हैं, वो भी बहुत अच्छा बनता है। वो भी मैं आपको एक बार ज़रूर बना करके दिखाऊंगी। बहुत स्वादिष्ट होता है और इसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा होता है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे पेट के लिए, क्योंकि इसमें भुनी हुई धनिया है, भुनी हुई methi है, भुना हुआ जीरा है और इसके साथ ही लहसुन आमचूर है और घर का मस्टर्ड ऑयल है, जो पेट के लिए अच्छा होता है और साथ ही स्वाद भी बहुत लाजवाब होता है। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। इसके लिए हमने सभी को एक साथ भून लिया था, धनिया, जीरा, methi को, और सिलबट्टे पर अच्छे से महीन पीस लिया है और इसमें नमक मिलाया है, Sarson ka tel मिलाया है, aamchur powder मिलाया है। उसके बाद इसको चेक किया है कि ये भरने लायक है कि नहीं, बहुत ज़्यादा भुरभुरा तो नहीं है। तो फिर से इसमें थोड़ा सा तेल और ऐड किया जिससे कि ये फिलिंग भरने लायक अच्छे से हो गई है। अब सारे बैगन को हम अच्छी तरह से भर लेंगे और भरने के बाद एक कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पर। कढ़ाई हल्की गर्म हो और उसमें थोड़ा ही तेल डालेंगे, जिससे कि वो बचा हुआ तेल जो कि जल जाता है फिर ज़्यादा इस्तेमाल में नहीं आता है, इसलिए थोड़ा तेल डालेंगे और उसमें अच्छे से बैगन को बिल्कुल लाल होने तक पकाएंगे उलट पलट कर। देखिए हमने सारे मसाले को अच्छे से फिल कर लिया है। थोड़ा सा मसाला हम बचा लेंगे क्योंकि मैं लास्ट में आलू भी इसी से फ्राई करने वाली हूँ। वो आलू भी इसके साथ बहुत ही लाजवाब लगता है। जब फ्राई हो जाता है बिल्कुल लाल, लास्ट में इसके मसाले को ऊपर से भुरभुरा दिया जाता है, डाल दिया जाता है, वो बहुत टेस्टी लगता है। तो हमने सारे बैगन को भर लिया है। अब हम गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई हमारी छोटी है, इसमें हम हल्का सा तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद इसके गर्म होने का इंतज़ार करेंगे। जब ये गर्म हो जाएगा उसके बाद ही हम इसमें बैगन डालेंगे।
जैसा कि हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है, हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल के गर्म होने का इंतज़ार करेंगे। इसमें तड़के के लिए हम कुछ भी नहीं डालेंगे क्योंकि हमने पहले से मसाले तैयार करके अच्छे से भर लिया है, तो तड़का डालने का कोई मतलब नहीं होता है। जो हम बादाम वाला और नारियल वाला बैंगन भरवा बनाते हैं तो उसमें हम तड़का लगाते हैं, उसका हम ग्रेवी तैयार करते हैं, लेकिन इसमें हमें ऐसा कुछ भी नहीं करना है। ये नॉर्मली दाल और चावल के साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसके साथ ही ये नुकसान नहीं करता है क्योंकि इसमें सब कुछ भुना हुआ मिक्स किया गया है, जो कि हमारे पेट के लिए, हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। अक्सर हम लोग भुना हुआ जीरा और धनिया अपने जूस में, लस्सी में, छाछ में मिलाकर पीते हैं। वैसे ही हम इसमें ये सारी चीज़ें मिलाए हैं तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब इसको हम धीमे-धीमे आंच पे पकने देंगे। थोड़ी-थोड़ी देर पर खोल करके इसको चलाते रहेंगे। कपड़े की मदद से पकड़ेंगे जिससे कि हमारे हाथ ना जले, और लगातार चलाते हुए इसे हमें पकाना है। ये भी ध्यान देना है कि इसका जो मसाला है वो निकल कर के बाहर ना आए, क्योंकि मसाला अगर एक बार बैगन से निकल जाएगा तो उसका स्वाद जो है वो उतना अच्छा नहीं रहेगा और मसाला जल जाएगा, तो ये भी ध्यान देना है। इसके साथ ही बैगन को लगातार चलाते रहना है क्योंकि वो अगर एक ही तरफ रहेगा तो ज़्यादा पक जाएगा या जल जाएगा और बाकी तरफ कच्चा रह जाएगा। तो हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। आप देख रहे होंगे इसका जो कलर है वो चेंज हो रहा है। ये बिल्कुल इसी कलर में हो जाएगा और एकदम मुलायम हो जाएगा, एकदम सॉफ्ट हो जाएगा ये पक करके। देखिए हमने अपना bharwa baigan बिल्कुल अच्छे से पका लिया है, हर तरफ से पलट करके पका लिया है। ये देखने में जितना ही स्वादिष्ट लग रहा है उतना ही खाने में भी लगेगा। अब आलू भी पका लेंगे। आलू को मैंने छील कर बिल्कुल पतला पतला काट लिया था। इसको उसी बचे हुए तेल में तड़के के साथ छौंक दिया था और लास्ट में नमक और मसाला ऐड कर दिया था। बहुत ही स्वादिष्ट है, बनाइएगा ज़रूर। kanchankirasoi में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।